सूर्य नमस्कार सूर्य प्रित्वी पर रहने वाले सभी जीवों के लिए उर्जाका स्रोत है। सूर्य योदय और सूर्यास्त के समय से करना ज्यादा फायदेमंद होता है। सबसे पहले आप अपने दोनों पैरों को आपस में जूरते हुए बिना कंधों को जुकाए सीधे खड़े हो जाए। सुनिश्चित करें कि आपके हाथ शरीर के समी हो और आपके ठोड़ी जमीन से समानांतर हो। अपने शरीर को दोनों पैरों पर समान रुप से संतुलित करें। इस स्थिती को समस्थिती कहा जाता है। पहले चरण को करने के लिए सांस लेते हुए अपने दोनों हाथों को आपस में जूरें और अपनी छाती के समीब नमस्कार मुद्रा में ले आए। इसे प्रडाम आसन कहा जाता है। अब सांस छोडें। दूसरे चरण में धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपने शरीर को कमर से उपर की ओर खींचे। और अपने दोनों हाथों को अपने सर के उपर ले जाते हुए अपने सर और कमर को पीछे की ओर जुकाएं। अपनी टांगें सीधी रखें। इस आसन को हस्त उत्तनासन कहा जाता है। अब तीसरे चरण के लिए धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को आगी की और तब तक जुकाएं जब तक आपकी दोनों हथेलियां आपके पैरों के दोनों तरफ जमीन को छूना लें। अपने चरण को करने के लिए एक गहरी सांस अंदर लें। और अपने दाय पैर को पीछे की ओर ले जाए। और अपने घुटने को जमीन पर सटा कर रखी। सुनिश्चित करें कि आपका दाया पैर पंजो पर हो। आपका बाया पैर का घुटना 90 डिग्री पर हो। दोनों हथेलिया जमीन पर हो। आपके कुले नीचे और ठोड़ी ऊपर की ओर हो। इस आसन को अश्वसंचालन आसन कहते हैं। अब पांचवे चरण में एक गहरी सांस छोड़ते हुए अपना बाया पैर इस प्रकार पीछे ले जाएं कि वो आपके दाया पैर की सीध में हो। सु अन्तुलन आसन कहा जाता है। इस धिती में धीरे धीरे सांस लें। छठा चरण सांस छोड़ें। अब अपने दोनों घुटनों को एक साथ जमीन पर रखें और अपनी च्छाती और माथे को भी जमीन पर रखें। सुनिश्चित करें कि आपके कूले उपर की ओर और आप कि ओनिया आपके शरीर के समीद हों। इस आसन को साष्टांग नमस्कार आसन कहा जाता है क्योंकि आपके शरीर के आठ अलग-अलग अंग जैसे दोनों पाउं के पंजे, दोनों घुटने, दोनों हथेलियां, छाती और माथा जमीन को छूते हैं। ध्यान रखें कि आपके शरीर का वजन आठों अंगों पर सामा नियरूख से वितरित हो। अब सात्वे चरण के लिए सांस अंदर लेते हुए अपनी शोनी यानी पेल्विस को नीचे लाते हुए अपने सर और छाती को आगे की और सरकाएं। और अपने शरीर के उपरी हिस्से को नाभी तक उठा सुनिश्चित करें आपके पैरों के पंजे बाहर की ओर और टांगे सीधी हुँ। इस आसन को भुजंग आसन कहा जाता है। भुज़ाओं के बीच हो। प्रयास करें की आपकी एडियां जमीन को छू सके। इस आसन को परवत आसन कहा जाता है। नौवे चरण के लिए अपने कूलों को नीचे लाएं और सांस लेते हुए दाहिने पैर को आगे लाएं और अपने बाया पैर के घुटने को जमीन पर रखते हुए उन्हां अश्वस अंचालन आसन में आजाएं। दस्वे चरण में अपना बाया पैर भी आगे लाएं और सांस छोडते हुए पुन्हां पाद हस्तासन में आजाएं। अब इस पूरे अनुक्रम को अपने बाया पैर से दोहरां। आपको वजन को सही रखने में मदद करता है और आपके मेरुदंड और आपके कमर की मांस्पेशियों को मजबूती प्रदान करता है। उच्च रत्यचाप यानि हाई बेपी के रोगियों को इस आसन को सावधानी के साथ करना चाहिए। हर्निया और पेप्टिक अलसर के रोगियों को सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। सायटिका, सर्वाइकल स्पॉंडिलाइटिस और अक्यूट आर्थरैटिस के रोगियों को भी सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। महिलाओं को मासिक धन्म के समय और गर्भवस्था में सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। नियमित रूप से सूर्य नमस्कार का भ्यास आपके शरीर को विशाक्त पदार्थों से मुक्त यानी डिटॉक्स करता है और आलस को हटा कर पूरे शरीर को सक्रिय करता है। झाल झाल